हे गाइस, अगर आपके फ़ोन में whatsapp जो है वो मोबाइल डाटा से काम नहीं कर रहा है, आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन है लेकिन तब भी आपके whatsapp पर मोबाइल डाटा का नेट जो है या फिर आप कह सकते हैं वो नहीं चल रहा है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे? इसके लिए आपको चले जाना है सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। और जब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस वहाँ पे मिलेगा और यहाँ पे आपको कर लेना है नीचे की ओर स्क्रॉल। और जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। जब आप ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको ऐप्स की लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पे आपको whatsapp नीचे की ओर स्क्रॉल करके ढूंढ लेना है या फिर आप यहाँ पर लिख करके भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख करके whatsapp को सर्च कर लेते हैं। तो ये रहा whatsapp, आपको इस पर क्लिक करना है। whatsapp पे क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आप दो तरीके से उसको सही कर सकते हैं। पहला तरीका क्या है, आपको यहाँ पे डाटा यूजेस दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। डाटा यूजेस पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की साइड एक मोबाइल डाटा का ऑप्शन दिखेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बंद है, आपको सिंपली क्लिक करके इसको टर्न ऑन कर देना है, मोबाइल डाटा इनेबल कर देना है। या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप अगर यहाँ से नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पे आपको रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेस का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको मोबाइल डाटा सेलेक्ट करके ओके कर देना है। तो आप चाहे तो यहाँ से करिए या फिर आप यहाँ पे क्लिक करके करिए, ठीक है। इससे होगा क्या, आपका जो whatsapp है उसको मोबाइल डाटा का एक्सेस मिल जाएगा और आपके whatsapp पे मोबाइल डाटा का नेट जो है वो चलने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।